नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS Prep academy पर। आज की तारीख है 27 JANUARY 2020, लेकिन आज का जो करंट अफेयर है उसके अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे 26 और 27 JANUARY दोनों के करंट अफेयर को। 26 JANUARY को कल क्लास नहीं आई थी और इसलिए हम दोनों दिन का करंट अफेयर इसमें हम देखेंगे। एक दिन की हम छुट्टी करते हैं संडे को, कई बार आप लोग पूछते हैं मैसेज करके, तो ध्यान रखिए। आज का सुविचार देख लेते हैं, उसके बाद हम करंट अफेयर की क्लास शुरू करेंगे जैसा कि हम रोज करते हैं। आज का सुविचार है, जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों की वजह दूसरों को मानते हैं तब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों को मिटा नहीं सकते। अगर आप हर चीज, हर कठिनाई दूसरों के भरोसे, दूसरों के माथे मढ़ देते हैं कि ये तो इस कारण से मैं नहीं कर पाया, इस कारण से पढ़ाई नहीं कर पाया, इस कारण से मेरा काम नहीं हो पाया, अगर ऐसा होता तो ऐसा हो जाता, तो आप कभी भी अपनी समस्याओं से उबर नहीं पाएंगे, अपनी कठिनाइयों से आप निपट नहीं पाएंगे। इसलिए जिम्मेदारियां स्वयं लेना सीखिए। अगर आप जिम्मेदारियां स्वयं लेने का जोखिम नहीं उठा सकते तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, और ये सबसे छोटा जोखिम है लेकिन सबसे बड़ा परिवर्तन ला सकता है। जोखिम मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इससे आप डरते हैं। ये जो करंट अफेयर है ये यूपीएससी यानी आईएएस की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो यूपीपीएससी और सभी स्टेट एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ में अन्य परीक्षाओं के लिए भी इसका उपयोग आप कर सकते हैं। ठीक है, आज की जो सबसे पहली न्यूज है उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। उसके पहले एक खबर है मेरी टीम की तरफ से आप लोगों के लिए। अगर आप बीओ का एग्जाम दे रहे हैं तो अब भी आप फुल कोर्स या टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट को विजिट करिए U P P S C target dot com को, या हमें 6307281212 पर व्हाट्सएप कीजिए बीओ फुल कोर्स या बीओ टेस्ट सीरीज। चलिए पहली न्यूज लेते हैं। पहली न्यूज है हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन लिमिटेड होगी बंद। ये क्या है, कैसी कंपनी है, इसके बारे में जानेंगे और इसको क्यों बंद किया जा रहा है इसके बारे में भी हम जानेंगे। हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन लिमिटेड जो है ये हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड की एक सब्सिडरी है, उसकी एक सहायक कंपनी है और इसका एकमात्र जो अभी प्लांट कार्यरत है वो तेलंगाना के संगारेड्डी जिले में है। तो संगारेड्डी जिला आप याद रखेंगे, ये तेलंगाना में है, पहले ये आंध्र प्रदेश में हुआ करता था, तो वहां पर ये कार्यरत है। इसको अब बंद करने की बात हो रही है। यहां पर केवल अट्ठासी, 88 कर्मचारी केवल काम कर रहे हैं। हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल लिमिटेड रसायन व पेट्रोकेमिकल जो विभाग है हमारा उसके अधीन कार्य करती है। हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन लिमिटेड को केवल एच सी एफ सी 22 नामक रसायन से राजस्व प्राप्त होता है। भारत सरकार ने मार्च 2020 से इस रसायन का जो उपयोग है वो कम करने का निर्णय ले लिया है। अगर इसको कम करने का निर्णय लिया गया है तो अब इसका उपयोग नहीं रह जाएगा, इसलिए ये कंपनी बंद कर दी जाएगी और यहाँ जो 88 कर्मचारी हैं, वर्कर्स हैं, वो यहाँ से अब कहीं पे समायोजित किए जाएंगे। वो आगे की बात है, इसलिए इसको बंद किया जा रहा है, चर्चा में है। यहाँ पे ये जान लेना जरूरी है कि जो एच सी एफ सी है ये किस लिए उपयोग होता है और क्या इसका काम होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो आप एसी यानी वातानुकूलन का यूज करते हैं, वातानुकूलित का, रेफ्रिजरेटर जो आप यूज करते हैं। इसके अलावा बोइंग एजेंट में भी इसका उपयोग होता है। प्लास्टिक फोम का जो निर्माण होता है उसके अंतर्गत इसका उपयोग होता है। आग बुझाने के लिए इसका उपयोग होता है। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो ये इसका उपयोग है। अब ये धीरे-धीरे उपयोग क्योंकि कम हो रहा है तो इसको क्या किया जा रहा है, बंद किया जा रहा है। ठीक है ना। चलिए अगली न्यूज देखते हैं। अगली न्यूज है world breast feeding trends initiative. ये क्या है? ये एक कार्यक्रम है, एक इनिशिएटिव है जिसके अंतर्गत स्तनपान दर पर एक सर्वे किया गया। सत्तानवे देशों का इसके अंतर्गत सर्वेक्षण किया गया। भारत वेस्ट ये सर्वेक्षण है, भारत के टीम ने इसमें काम किया, भारत की टीम ने, और इस सर्वेक्षण में श्रीलंका को पहला स्थान प्राप्त हुआ। श्रीलंका ने 100 में से इक्यानबे अंक प्राप्त किए हैं इसके अंतर्गत। यानी कि श्रीलंका में जो मां के द्वारा बच्चों को दूध पिलाने की दर है वो सबसे ज्यादा है। वहां पे बच्चों के स्वास्थ्य पर, मां के स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाता है। इस सर्वेक्षण में 10 सूचकों के आधार पर देशों का मूल्यांकन किया जाता है और इस सर्वेक्षण में श्रीलंका के बाद जो स्थान आया है वो आया है क्यूबा, बांग्लादेश, गाम्बिया और बोलीविया का। लेकिन पहला स्थान आपको याद रखना है वो स्थान है श्रीलंका का। भारत को इस सूचकांक में देखा जाए तो केवल 45 अंक मिले हैं, श्रीलंका को 91 मिले हैं, लेकिन भारत को केवल 100 में से 45 नंबर मिले हैं और इसका जो स्थान है वो सेवेंटी एट्थ है, अठहत्तरवां स्थान भारत को हासिल हुआ है। World breast feeding trends initiative की अगर हम बात करें तो इसमें तीन कलर के कोड जारी किए जाते हैं। एक कोड होता है ग्रीन, दूसरा जो कोड होता है वो होता है ब्लू और तीसरा कोड होता है येलो। ये तीन कोड हैं। श्रीलंका एकमात्र देश है जिसने ग्रीन कोड को प्राप्त किया है। ग्रीन कोड प्राप्त करने वाला एकमात्र देश है। भारत का तो येलो ही है। और ये जो world breast feeding trends initiative है ये 2004 में शुरू किया गया था। दिल्ली में breast feeding promotion network of India है, उसके विशेषज्ञ हैं, उन्होंने इसको शुरू किया था। वही लोग इस ये सारे काम को कंप्लीट करते हैं। चलिए अगली न्यूज की तरफ चलते हैं। अगली न्यूज है भारत पर्व 2020। भारत पर्व 2020 जो है इसका आयोजन दिल्ली के लाल किले में गणतंत्र दिवस के समारोह के दौरान किया जाता है। आप देखते हैं ना, झांकियां निकलती हैं, भारत की जो समृद्ध सांस्कृतिक विरासत है उसको आप उसमें देख सकते हैं। उसको एक, एक कह सकते हैं, एक कैनवास पे आप देख सकते हैं और एक जगह पे आप देख सकते हैं पूरे देश को, पूरे देश की जो सांस्कृतिक विरासत है। इस वर्ष जो भारत पर्व 2020 का आयोजन है ये 26 JANUARY से 31 JANUARY के बीच में किया जा रहा है, यानी कि अभी 26 JANUARY से स्टार्ट हुआ है और 31 JANUARY के बीच तक ये होता रहेगा। इसका उद्देश्य लोगों में देशभक्ति की भावना को जागृत करना और देश की समृद्ध सांस्कृतिक विविधता को बढ़ावा देना है।
भारत पर्व एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को प्रदर्शित करता है। एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना भारत जैसे देश में ही ये निहित है, तो उसको ये प्रदर्शित करता है। इसका जो आयोजन होता है वो केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा, साथ में राज्य सरकार जो है और अन्य केंद्रीय मंत्रालयों के सहयोग से किया जाता है। हर बार ऐसे ही होता है, इसमें झांकियां निकाली जाती हैं। और इसके बारे में अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो जितनी भी काम होते हैं, बहुत सारे स्टेट की झांकियां निकलेंगी और उनमें आप उन राज्य की विभिन्न जो सांस्कृतिक विरासत है उनको आसानी से देखेंगे। तो ये जो चीज़ें होती हैं वो क्या करती हैं, ये जो चीज़ें होती हैं वो हमको दिखाती हैं कि देखिए हमारा जो राष्ट्र है, हमारा जो देश है वो कितना समृद्ध है। तो इसको केवल एक झांकी के तौर पर हमको नहीं लेना चाहिए, इसको हमको मानना चाहिए कि ये हमारी पूरी एक झलक है पूरे देश की। चलिए अगली जो न्यूज है, देखिए यहाँ पे एक सूचकांक दिया हुआ है, भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2019 की मैं बात करने जा रहा हूँ। यहाँ पे जो ये सूचकांक जारी किया गया है इसमें इंडिया की रैंकिंग देखिए, ये प्रश्न डायरेक्टली पूछा जाएगा। इसकी जो रैंकिंग है वो स्कोर यहाँ पे दिया हुआ है 41 और इसकी जो रैंकिंग है ये 80 है और चेंज कितना हुआ है माइनस टू, यानी कि दो रैंक ये पीछे हो गया है। कौन? भारत। और प्रथम स्थान पे कौन है? डेनमार्क है। भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में प्रथम स्थान पे डेनमार्क है। चेंज यहाँ पर देखा जाए तो जीरो है। और यहाँ पे देखिए the corruption perception index uses a scale of zero highly corrupt, यानी डेनमार्क जो है वो बहुत ज्यादा करप्ट है और जिसका हंड्रेड है स्कोर है ना, तो ये ये क्या है, very clean. The global average forty three है। यहाँ पर जो ग्लोबल एवरेज है वो क्या है, 43 है। अब इसके बारे में हम समझ लेते हैं। जो ये सूचकांक है इसका निर्माण भारत के सार्वजनिक क्षेत्र और न्यायपालिका में जो भ्रष्टाचार व्याप्त है उसके संदर्भ में विशेषज्ञों के द्वारा किया गया है। इसमें बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स भी होते हैं, उनके द्वारा ये किया जाता है। यानी कि इसमें न्यायपालिका में भ्रष्टाचार जो विद्यमान है और साथ में जो सार्वजनिक क्षेत्र है उनमें जो विद्यमान है उसके आधार पर किया जाता है। इस सूचकांक में विश्व भर में भ्रष्टाचार के सूचक के रूप में उपयोग किया जाता है और इसमें बिजनेस सेक्टर के भ्रष्टाचार को शामिल नहीं किया जाता है। जो प्राइवेट सेक्टर का बिजनेस है उसमें अगर कोई भ्रष्टाचार होता है तो वो इसमें शामिल नहीं होता है। 2018 में भारत का जो स्कोर है वो 41 था और इस वर्ष भी भारत का स्कोर कितना है वो 41 ही है, 41 ही है। देखिए अभी स्कोर हमने देखा है ना, स्कोर जो है वो 41 है, लेकिन स्कोर यानी कि कितना मार्क्स प्राप्त किया है और ये क्या होता है, जो रैंक होती है वो देशों में उसका क्रम क्या है। तो देखिए ग्लोबल एवरेज 43 है और भारत का स्कोर क्या है, 41 है, यानी कि ग्लोबल एवरेज से भी इसका कम है, समझ रहे हैं। और अगर डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क में भ्रष्टाचार बिल्कुल नहीं है। और सोमालिया में देखिए इसका स्कोर केवल 9 है और ये 180 रैंक है, यानी कि यहाँ पे भ्रष्टाचार सबसे ज्यादा है। भारत 2018 में भी 41 अंक प्राप्त किया था और 2019 में भी 41 अंक ही प्राप्त किया है, लेकिन दोनों में अंतर यह हो गया है कि 2018 में इसकी रैंक 78 थी और 2019 में जो इसकी रैंक है वो क्या हो गई है, 80 हो गई है। 2019 में इसकी रैंक कितनी हो गई है, वो 80 हो गई है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कितना गिरावट हुई है, तो ये भी आप बता सकने में सक्षम रहेंगे। अगला है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। 25 JANUARY को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य होता है चुनाव में जो मतदान करने वाले लोग हैं उनको बड़ी संख्या में भाग लेने के लिए इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना। अभी दिल्ली में चुनाव होने वाले हैं, है ना, मार्च सॉरी 8 फरवरी में शायद चुनाव है वहां दिल्ली में, 8 फरवरी को ही है। और इस चुनाव के लिए इतना जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है, इसमें बहुत सारी सुविधाएं दी गई हैं। अगर कोई वोट डालने में <clears throat> सक्षम नहीं है, जाने में सक्षम नहीं है, तो उसको पिकअप और ड्रॉप की फैसिलिटी दी गई है। और पेपर बैलेट का उपयोग वैसे भी वो कर सकता है, है ना, वोटर, और वो बहुत सारी सुविधाएं और सारी दी गई हैं। तो बार-बार गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट करें अपना लीडर चुनने में, और अगर ये पार्टिसिपेशन कम होता है तो वो उसको फेयर वैसे भी नहीं माना जाएगा। तो इलेक्शन कमीशन इसके लिए बहुत सारी कोशिशें कर रहा है। इस दिवस के अवसर पर जो चुनावी प्रक्रिया है उसमें बेहतरीन जो प्रदर्शन करते हैं निर्वाचन अधिकारी, उनको national award for the best electoral practices ये प्रदान किया जाता है, तो उनको सम्मानित किया जाता है। पहली बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है वो 2011 में मनाया गया था। और ये मनाया क्या जाता है, किस तिथि पे मनाया जाता है और इस तिथि को क्यों चुना गया, तो इसको आप कह सकते हैं इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 25 JANUARY 1950 को जो हमारा इलेक्शन कमीशन है, चुनाव आयोग है, उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, उसकी स्थापना हुई थी। तो इसीलिए ये 25 JANUARY को ये तिथि चुनी गई है और 2011 से ये मनाया जा रहा है, जागरूकता का अभियान है। 24 JANUARY को क्या मनाया जाता है, हमने डिस्कस किया था 24 JANUARY, तो लिखिएगा 24 JANUARY क्या मनाया जाता है ये बताइएगा कमेंट बॉक्स में, पहले भी हम डिस्कस इसको कर चुके हैं। ठीक है, तो हमारा जो चुनाव आयोग है, चुनाव आयोग कब बना था आपको ये याद रखना चाहिए, कभी-कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है। और एक चीज और बताइएगा, या ऐसा आपको पढ़ना चाहिए, मैं तरीका आपको बताता हूं कि ये किस आर्टिकल में है, हमारे भारतीय संविधान की किस आर्टिकल में चुनाव आयोग का जिक्र है, सीधा प्रश्न है, पूछा जाता है।
गजनबी मिसाइल का सफल परीक्षण, कलर देख के ही आप जान गए होंगे ये कहाँ का है, तो ये पाकिस्तान की ये मिसाइल है। ये पिक आप देखिए, ये पाकिस्तान की गजनबी मिसाइल है। चाइना हर चीज में इसमें सपोर्ट करता है, मेरे ख्याल से इसके डेवलपमेंट में भी चाइना नहीं सपोर्ट किया होगा। ये ओपन वाली बात नहीं है, अंदर वाली बात है। जो गजनबी मिसाइल है ये पाकिस्तान की एक बैलिस्टिक मिसाइल है और इस मिसाइल को हफ्त थ्री के नाम से भी जाना जाता है। यह मिसाइल सतह से सतह में मार करने में सक्षम है, यानी कि सरफेस टू सरफेस ये मार करती है और इसकी रेंज 290 किलोमीटर है, 290 किलोमीटर तक ये मार कर सकती है। कभी-कभी जो अपने पड़ोसी देश हैं उनकी मिसाइलों या उनके अस्त्र शस्त्र के बारे में भी प्रश्न कमीशन पूछ लेता है, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। साथ में वैसे भी पड़ोसी देश की क्या स्ट्रेटजी है और कितनी क्षमता है ये हमको पता होना चाहिए। गजनबी मिसाइल का विकास पाकिस्तान की नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स, जैसे हमारे यहाँ का डीआरडीओ है ऐसे वहां पर है ये, उसने किया है। और इसका नाम ग्यारहवीं सदी का जो तुर्क आक्रमणकारी था महमूद गजनवी, उसके नाम पर रखा गया है। ठीक है, अब इसका नाम ही आप समझ सकते हैं इनका क्या उद्देश्य होता है, कैसी चीजों कैसी मान्यताओं को ये मानते हैं। ठीक है, तो ये पूरा इसके बारे में न्यूज हुई। और ये जान लीजिए कि चाइना हर क्षेत्र में सपोर्ट कर रहा है तभी ये इतना डेवलपमेंट हो पा रहा है। लेकिन पाकिस्तान के पास वैसे देखा जाए कि वो इतना चीजें डेवलप कर पाएगा तो उसके पास खाने को नहीं है, और ऐसी गतिविधियों में वो पैसा खैर लगाता रहता है क्योंकि उसको दिखाना होता है, फालतू की जो सेखी होती है। खैर ये अलग की चीजें हैं, वो आईआर की चीजें हैं, वो भी इस लैंग्वेज में नहीं, वो तो मैं बहुत सरल भाषा में आपको बता रहा हूं। लेकिन भारत के पास इनसे अच्छे हथियार हैं, ये भी आपको मानना चाहिए। चलिए अब इंपॉर्टेंट वन लाइनर जो है उनको देख लेते हैं। चौवालीसवें कलकत्ता पुस्तक मेले की थीम कंट्री किसे चुना गया है? तो ये रसिया है। इसका उद्घाटन, जो कलकत्ता का पुस्तक मेला है, इसका उद्घाटन वहां की जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी जी, ममता बनर्जी जी ने किया है। फिच ग्रुप की इकाई इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने 2020-21 के लिए भारत के जीडीपी वृद्धि दर को कितने रहने का अनुमान लगाया है? तो इसने कहा है 5.5 परसेंट। तो ये 20-21 के लिए अनुमान लगाया है, ये ध्यान रखिएगा, यानी आगे भी बहुत सुधार होने की अभी गुंजाइश नहीं है। 17 JANUARY 2020 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो 943 मिलियन डॉलर की वृद्धि हुई और इसके साथ में चार सौ बासठ दशमलव एक छह अरब डॉलर तक पहुंच गया। विश्व में सर्वाधिक विदेशा, विदेशी मुद्रा भंडार, सॉरी, विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत का स्थान कौन सा है? तो ये आठवां स्थान है। और वैसे देखा जाए तो चाइना का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो सबसे ज्यादा है। चलिए और अंतिम प्रश्न है, 25 JANUARY को हिमाचल प्रदेश पूर्ण राज्यत्व दिवस के रूप में यहाँ पे मनाया जाता है। और हिमाचल प्रदेश में जो ये मनाया जाता है उसको पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया था, ये प्रश्न अगर आपसे पूछा जाता है तो 25 JANUARY 1971 को उसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। ठीक है, हिमाचल प्रदेश विशेष श्रेणी के जो वैसे राज्य हैं जिनको ऐड दिया जाता है उसके अंतर्गत ये आता है, लेकिन ये कंसेप्ट धीरे धीरे अब समाप्त हो रहा है।
ये करंट अफेयर की क्लास आपको कैसी लगती है ज़रूर बताएं, जो मैंने प्रश्न पूछे हैं उसका उत्तर दें और इसको पसंद करें अगर आपको अच्छी लगती है, और इसको लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा पाएं और हम लोग ये क्लास आगे कंटिन्यू रखने में सक्षम हो पाएं। Thank you, thank you very.